My lovely viewers, Asalmoalakum. Welcome to my channel knowledge of everything. उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर व आफ़ियत से होंगे और अपने अपने घरों में तहफ़्फ़ुज़ से होंगे। जी हाँ नाज़रीन, आज के इस वीडियो में मैं आपको पोस्ट मौर्य एम्पायर के पार्ट थ्री को बताने वाली हूँ। नाज़रीन, इससे पहले मैंने पोस्ट मौर्य एम्पायर के पार्ट वन और पार्ट टू को डिस्कस किया है। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उस लिंक के ज़रिए मेरे videos को देख सकते हैं। नाज़रीन, इस वीडियो में मैं आपके साथ जिस टॉपिक को एक्सप्लेन करूंगी वो है सदर्न रूलर्स को। जब Maurya Empire का डाउनफॉल हो गया तो साउथ में बहुत सारी हुकूमतें कायम होने लगी। इसमें चोला डायनेस्टी, चेरा डायनेस्टी और पांड्या डायनेस्टी शामिल थी। इस वीडियो में हम लोग इन्हीं तीनों डायनेस्टीज़ को काफ़ी ब्रीफली अंदाज में जानेंगे। हज़रात, ये वीडियो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, लिहाजा इसे पूरा ज़रूर देखिए। तो चलिए नाज़रीन, बगैर किसी वक्त ज़ाया किए आज की अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। Maurya Empire के डाउनफॉल होने के बाद साउथ इंडिया में एक डायनेस्टी कायम हुई थी जिसका नाम चोला डायनेस्टी था। चोला डायनेस्टी दरअसल एंशिएंट इंडिया की ही डायनेस्टी थी। ये डायनेस्टी पूरी दुनिया की सबसे लार्जेस्ट डायनेस्टी थी। चोला डायनेस्टी के बारे में अशोका के इंस्क्रिप्शन में बहुत सारी बातें लिखी हुई है, जिससे हमें चोला डायनेस्टी के बारे में बहुत सारी जानकारी हासिल होती है। चोला एम्पायर दरअसल पूरी दुनिया की सबसे लार्जेस्ट एम्पायर थी, इसलिए इस एम्पायर को दो हिस्सों में बांटा गया था, अर्ली चोला और मिडिवल चोला। इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज तमिल और संस्कृत थी। इसके अलावा चोला डायनेस्टी के लोग हिंदुइज्म को फॉलो करने वाले थे। चोला एम्पायर के पहले राजा विजयलाया चोला थे। इन्होंने चोला एम्पायर की बुनियाद थर्ड सेंचुरी बीसी में रखी थी। चोला एम्पायर 1030 बीसी में एक्सटेंड करना शुरू किया। जिस तरह सूरज को उरूज के बाद ज़वाल का सामना करना पड़ता है, लिहाजा चोला डायनेस्टी को भी अपने डाउनफॉल का सामना करना पड़ा। 1279 बीसी में पांड्या डायनेस्टी ने इसे डाउनफॉल कर दिया। चोला एम्पायर में बहुत सारे राजा गुजरे थे, मगर इन तमाम राजाओं में दो इम्पोर्टेंट राजा गुजरे थे, राजा राजा चोला वन और दूसरा राजा धीराज चोला। चोला डायनेस्टी की हुकूमत में आर्ट एंड आर्किटेक्चर ने काफ़ी डेवलप किया था। हिंदुस्तान की art and architecture South Asia में फैल चुकी थी। राजा राजा चोला ने थंजावुर में एक बहुत बड़ी टेम्पल इस्टेब्लिश करवाई थी जिसका नाम बृहदीश्वरा टेम्पल रखा गया। चोला डायनेस्टी के डाउनफॉल के बाद साउथ इंडिया में जिस एंशिएंट डायनेस्टी की रूलिंग पीरियड शुरू हुई वो थी चेरा डायनेस्टी।
चेरा डायनेस्टी भी एक एंशिएंट इंडिया की डायनेस्टी थी। ये डायनेस्टी साउथ इंडिया में फैली हुई थी। ये साउथ इंडिया में केरला से लेकर तमिलनाडु तक फैली हुई थी। इन्होंने अपने कैपिटल को वांची करुवर चुना था। इनका कॉमन लैंग्वेज तमिल और मलयालम था। इसके अलावा ये लोग हिंदुइज़्म को फॉलो करने वाले थे। जियोग्राफिकली एतबार से चेरा डायनेस्टी इंडियन ओशन में फैली हुई थी। ये लोग ग्रेको रोमन के साथ तिजारत किया करते थे। इसके अलावा इन्होंने बहुत सारे कॉइन्स भी पब्लिश की थी। इनकी कॉइन स्क्वायर शेप पे हुआ करती थी। इनकी कॉइन्स कॉपर और सिल्वर से बनती होती थी। चेरा डायनेस्टी के ज़माने में वहाँ के लोग मूर्ति पूजा के साथ साथ हॉर्स, ट्री और अपने एंसेस्टर की पूजा किया करते थे। चोला डायनेस्टी और चेरा डायनेस्टी के डाउनफॉल के बाद साउथ इंडिया में पांड्या डायनेस्टी की हुकूमत कायम हुई। पांड्या डायनेस्टी काफ़ी पावरफुल डायनेस्टी थी। पांड्या डायनेस्टी एक एंशिएंट इंडिया की डायनेस्टी थी। ये डायनेस्टी साउथ इंडिया और श्रीलंका में फैली हुई थी। इनकी कैपिटल में मदुराई, कोरकाई और तेनकाशी शामिल थी। इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज तमिल और संस्कृत थी। ये लोग हिंदुइज़्म और जैनिज़्म को फॉलो करने वाले थे। पांड्या डायनेस्टी काफ़ी सालों तक काफ़ी कामयाबी के साथ कायम रहा, मगर इसे दिल्ली सल्तनत के हाथों डाउनफॉल का शिकार होना पड़ा। पांड्या डायनेस्टी के लोग विष्णु और शिवा की मूर्ति की पूजा किया करते थे। पांड्या डायनेस्टी की बुनियाद मरावर्मन सुंदरा वन ने रखी थी। इसके अलावा पांड्या डायनेस्टी के ज़माने में ट्रेड और कॉमर्स काफ़ी उरूज पे थी। ये लोग इजिप्ट, एशिया और श्रीलंका के साथ ट्रेड किया करते थे। वीवर्स, आज का मैं अपना सेक्शन यही ख़त्म करती हूँ। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन तक ये इन्फॉर्मेशन जल्द से जल्द पहुँचे। और हाँ नाजरीन, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो इसे एक लाइक ज़रूर करें। आपके एक लाइक से मेरी मोटिवेशन में काफ़ी इजाफा होता है। इसके साथ साथ अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी तरह की कोई क्वेरीज है तो आप मुझे नीचे कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। मैं मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।